करीब तीन वर्ष के अंतराल के बाद भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक आज देर शाम हैदराबाद में संपन्न हो रही है। इस बैठक के पहले दिन कल आर्थिक प्रस्ताव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दृष्टिकोण और गरीबों के लिए कोविड महामारी के दौरान शुरू की गई विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं की प्रशंसा की गई। इस आर्थिक प्रस्ताव में खास तौर पर गरीब कल्याण योजना, जनधन योजना और कृषि सम्मान निधि योजना की सराहना की गई।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समापन सत्र को संबोधित करेंगे। इससे पहले कल बैठक में देश को एकजुट करने और हर घर तिरंगा कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए एक बड़ा आंदोलन खड़ा करने पर चर्चा की गई। चुनाव वाले राज्यों में संगठन को मजबूत करने पर बात हुई तो बूथ स्तर पर कमेटियों को सशक्त बनाने और पन्ना प्रमुखों को सक्रिय करने पर चर्चा की गई। पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पन्ना प्रमुखों की महत्ता का जिक्र करते हुए कहा कि संगठन के जितने कार्यक्रम हैं, उनमें पन्ना प्रमुखों का महत्व सर्वाधिक है। इन पर ही चुनावी जीत का दारोमदार टिका हुआ होता है। भाजपा अध्यक्ष ने बैठक में कहा कि बूथ अध्यक्ष और बूथ कार्यकर्ताओं से संपर्क साधना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वही कार्यकर्ता हैं जो वास्तविकता में इलाके में फैलकर हमारी बात को सबके सामने रख सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने केंद्रीय योजनाओं के लाभार्थियों से संपर्क साधने के साथ साथ अंत्योदय के लिए भी एक गहन अभियान चलाने की जरूरत पर जोर दिया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समापन सत्र के अलावा आज शाम एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे।
बैठक में उठाए गए मुद्दों पर मीडिया को जानकारी देते हुए केंद्रीय मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि कोरोना के संकट काल में गरीबों की मदद के लिए शुरू की गई विभिन्न योजनाएँ बहुत कारगर रहीं। उन्होंने कहा कि इस संदर्भ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्य एक वैश्विक मॉडल बन गया है। इस बैठक में छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णुदेव साय सहित अन्य वरिष्ठ नेता भी भाग ले रहे हैं।